ये है हमारा poco का F6 device और आज हम यहाँ पे retro Review करने वाले हैं एक ऐसे पुराने रोम का जो कि मैंने आपको पहले भी दिया था। और ये रेट्रो सीरीज आपके ही दम पे चल रही है क्योंकि आप लोग रिकमेंडेड करते हो बाद में पुराने रोम के बारे में, तो मैं उसकी टेस्टिंग करता हूँ और फिर से आपको वीडियो प्रोवाइड करता हूँ अगर वो रोम आज के करंट टाइम में परफेक्टली काम करता है तो। तो इस डिवाइस का ये सेकेंड अपडेट है। मैंने कोशिश किया था कि Poco F5, Redmi Note 10 Pro और Poco F4 के लिए भी ये चीज़ें चालू करूं, बट मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा telegram पे, यूट्यूब पे, और बहुत कम लोगों, एक दो लोगों ने ही रिप्लाई दिया और उनकी रोम चेक करी, बट वो मुझे उतना ज़्यादा सही नहीं लगा, इसलिए वीडियो नहीं आया। बट इसका आपके तरफ से सपोर्ट आ रहा है तो वीडियो लेके आ गया हूँ। तो आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि जो रोम मैं यूज कर रहा हूँ ये आज के टाइम में कैसा काम कर रहा है और आपको यूज करना चाहिए या फिर नहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, और अच्छा लगता है तो यार लाइक कर देना, और आपको अगर ये रेट्रो सीरीज पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करना ताकि आपका सपोर्ट बेटर मिले मुझे इस वीडियो पे और मैं ऐसी वीडियो लेके आता रहूँ इन फ्यूचर भी। तो मैं एक AOD use कर रहा हूँ यहाँ पे जो कि एनिमेट कर रहा है। एक सिंपल नॉर्मल Wallpaper है, लेकिन इसके AI के हेल्प से मैंने इसे जो एनिमेट करा है जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है और ये हमारा प्रॉपर काम करता है। अगर ये सेम Wallpaper आपको चाहिए तो मेरे telegram चैनल पे मैंने ऑलरेडी डाल दिया है, वहाँ से आप निकाल लेना Wallpaper वाले से और आप यहाँ से जनरेट कर पाओगे, जो कि ये रहा फीचर्स रहा। और एक और मैंने यहाँ पे जनरेट कर रखा है जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो काफ़ी कूल Wallpaper डाले हैं मैंने जो कि आपके AI की हेल्प से यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। लेकिन रही बात ये रोम क्या है, कैसे काम करता है, क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती है, तो ये है हमारा HyperOS 2.2 जो कि मैंने पहले भी Review किया था, उसमें भी काफ़ी अच्छा बताया था, बट लॉन्ग यूजेज के बाद कुछ बदलाव आता है या नहीं वो चीज़ यहाँ पे देखने वाले हैं, और Performance वगैरह भी, ताकि आप डिसाइड कर पाओ कि आज के टाइम पे ये कैसा परफॉर्म कर रहा है। यहाँ पे आपको डेडपुल एडिशन लिखा हुआ मिल जाता है। साथ साथ यहाँ पे डिटेल एंड इन्फो पे आते हैं तो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है एंड्रॉयड 15। यहाँ पे थ्री मंथ का सिक्योरिटी पैच है और यहाँ पे कर्नल वगैरह बाकी अदर चीज़ें आप यहाँ पे देख पाओगे। एनिमेशन रियली में काफ़ी ज़्यादा सुपर डुपर स्मूथ आपको देखने को मिलता है। एनिमेशन से रिलेटेड कोई भी शिकायत यहाँ पे आपको नहीं होने वाली, काफ़ी सही तरीके से काम करता है। बाकी फ्लैश लाइट वाला भी आपको यहाँ पे फीचर्स मिल जाता है, जो कि टॉर्च वाला नया ऑप्शन ऐड हुआ था वो आपको देखने को मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन भी मिलता है जो कि मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले बेसिक चीज़ों पे नज़र डालते हैं, जैसे कि लैंग्वेज सपोर्ट। तो यहाँ पे आपको लैंग्वेज मिल जाते हैं जो कि मल्टी ऐड किए गए हैं, तो आप अपने नेटिव लैंग्वेज में यूज़ कर पाओगे, अच्छी बात है। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है फ्लोटिंग विंडो वगैरह जो कि आप यूज कर सकते हो, साइड बार वगैरह है जो कि कॉमन चीज़ है और ये आपका वर्किंग भी रहता है। बाकी यहाँ पे वही सारे कॉमन से ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, अकाउंट्स वगैरह है, एआई सर्विस जो कि नॉर्मल रहते हैं वो है। आपको स्क्रीन ऑन टाइमिंग की बात करें यहाँ पे तो वो चीज़ मिसिंग देखने को मिलती है, इस रूम में ऐड नहीं करा गया था। फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट आपके वर्किंग रहते हैं। डिस्प्ले के अंदर यहाँ पे नॉर्मल सा कस्टमाइजेशन रखा गया है, कोई खास मॉडिफिकेशन नहीं किया गया ताकि आपका लॉन्चर स्टटर ना करे, लैग ना करे, और ये चीज़ यहाँ पे आपको नोटिस होती है कि काफ़ी स्मूथ है।
बाकी डिस्प्ले में ऑटो ब्राइटनेस आपका वर्किंग है। और डार्क मोड की बात करें तो यहाँ पे डार्क मोड जो कि चाइना का सबसे पुराना प्रॉब्लम है, आज तक इन्होंने फिक्स नहीं किया, वो यहाँ पे डेड है, यानी इंडिविजुअल ऐप यहाँ पे शो नहीं हो रहे हैं, जबकि यहाँ पे ये सारी चीज़ आपके वर्किंग रहते हैं। एडवांस टेक्सचर आपका वर्किंग है, नॉर्मल मैंने डिफॉल्ट पे रख रखा है, बट आप चाहो तो 90 या 120 रख सकते हो, ज़्यादा स्मूथनेस चाहिए तो 120 रखो, आपको बेटर रिस्पॉन्स मिलेगा। स्टेटस बार के अंदर आपको यहाँ पे जो hyperos 2.2 का फीचर्स है वो ऐड होया हुआ है, जिसमें से कई सारे ऑप्शंस आप यहाँ पे ऑन एंड ऑफ कर सकते हो। इसके बारे में मैंने पहले भी बताया था। अगर आप अलार्म सेट करते हो तो अलार्म का टाइमिंग जो रिमेन बचा हुआ रहेगा वो आपको लॉक स्क्रीन पे नजर आ जाएगा कि कितने देर में आपका अलार्म बजने वाला है। ये नया चेंज है, लॉक स्क्रीन बिल्कुल ही सिंपल है। Wallpaper एंड पर्सनलाइजेशन में वही सारी चीज़ें आपको मिलती है। टाइमिंग भी यहाँ पे अनलॉक किया गया है, बट मैं रिकमेंडेड करूँगा 10 सेकंड वाला ही यूज करो तो बेटर रहेगा। और लॉक स्क्रीन पर अगर आप स्विच करते हो तो जो लेंस वाला फीचर्स है ना, जिससे आप लेंस फ्लेयर वगैरह लगा सकते हो, वो चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, ये वाला, ठीक है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो आपको डायनेमिक यूज करना है वो यूज करो, या फिर नॉर्मल से ये Wallpaper यूज करना है वो आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। बाकी रही बात एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन, तो यहाँ पे आपको मिलते हैं स्टेटस बार, जहाँ पे colour notification, disable privacy dot, यहाँ पे पावर मेनू एक्सटेंडेड और हाइड एच डी आइकन वगैरह का ऑप्शन आपको मिलेगा। नोटिफिकेशन के अंदर यहाँ पे फिर से वही थोड़े बहुत डिसेबल वगैरह के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। डिस्प्ले के अंदर ignore window secure flag, don't kill app when remove from recent, यहाँ पे आपको मिलता है। इनेबल टू कॉलम स्टाइल्स वगैरह, यहाँ पे आप डिवाइस का नाम चेंज कर सकते हो, जो कि पहले से डेडपुल एडिशन डाला हुआ है। फोर्सफुली सभी को 120 पे स्विच करेगा ताकि आपको एक स्मूथ एक्सपीरियंस मिले। अनदर यहाँ पे स्मूविंग के ऑप्शन रहते हैं और ये पहले से सारे ऑफ रहते हैं, और जब ये ऑफ रहेंगे और आप चेक करोगे तो आपको सब कुछ नॉर्मल देखने को मिलेगा। लेकिन जैसे आप इन्हें ऑन कर देते हो ना, आपको चेंज दिखाई देगा आपके गेमिंग के अंदर, फोटोज वगैरह के अंदर, यानी यहाँ पे गूगल वाला के अंदर। जैसे आप इन्हें चेंज कर देते हो आपको ये चेंज देखने को मिलने लग जाएगा, क्योंकि जब मैंने फर्स्ट टाइम नॉर्मल चेक किया ना तो मुझे सब कुछ यहाँ पे लिमिटेड देखने को मिला, कोई भी अनलॉक देखने को नहीं मिला। किधर गए भाई हमारा स्क्रीनशॉट, मैं आपको शो कर देता हूँ, ये रहा, ठीक है। ये देख सकते हो नॉर्मल तरीके से जब मैंने ऑन नहीं किया था, लेकिन जैसे सेटिंग को ऑन कर देता हूँ यहाँ पे अनलिमिटेड शो हो जाता है। सेम यहाँ पे आप देखो बीजीएमआई के अंदर यहाँ पे ओनली ऑन एक्सट्रीम सेटिंग रहती है, बट सेटिंग जैसे ऑन कर देता हूँ यहाँ पे आपको चेंज नजर आ जाता है, जो कि एक्सट्रीम प्लस और अल्ट्रा एक्सट्रीम यहाँ पे देखने को मिलता है। इसलिए इन सेटिंग को आप यूज कर लेना ताकि आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल सके और आप उसके मजे ले पाओ। अनदर यहाँ पे मिसलेनियस के अंदर हाइड अकाउंट वगैरह है, अपडेट सिस्टम ऐप वगैरह का है, कुछ हिडन सेटिंग है जो कि आप यहाँ से चीज़ें कर सकते हो एक्सेस। बाकी यहाँ पे यूएसबी वाले फीचर्स दिए गए हैं। यहाँ पे आपका लॉक स्क्रीन के ऊपर जो कि फिंगरप्रिंट है ना, उसके आइकन्स वगैरह चेंज कर सकते हो, सही तरीके से काम करता है, कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं आता। और बाकी चीज़ें आप यहाँ पे चाहो तो बदल सकते हो, जैसे आपका नेटवर्क वगैरह है, बैटरी आइकन वगैरह जो कि ऑलरेडी मैंने यहाँ पे चेंज कर रखा है, तो ये चीज़ें यहाँ पे आपके काम करती है। जो भी यहाँ पे कस्टमाइजेशन दिया गया है वो प्रॉपर वर्किंग है। और फाइनली एक यहाँ पे मिल जाता है अप्लाई सेटिंग, जिससे आप सारी ऐसी चीज़ें अप्लाई कर पाओगे। तो ये भी चीज़ यहाँ पे मुझे सही लगा। अब रही बात यहाँ पे Performance क्या निकल के आता है इस रोम का, तो वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कैसा बिहेव है इसका। जैसे आप इसे सेटअप करोगे कुछ इतने ही सिस्टम के ऐप आपको देखने को मिलेंगे जो कि आप यूज कर सकते हो अपने हिसाब से। और ये पहला रोम है जिसके अंदर आपको तीनों पास देखने को मिलते हैं, और फर्स्ट Review में मैंने आपको ये बताया था, और स्टिल अभी भी ये पास है क्योंकि इन फ्यूचर आगे चल के गूगल की पॉलिसी और सेफ्टी वगैरह की वजह से ये फेल होते रहते हैं, बट इसलिए आपको पास मिलता है, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली बैंकिंग और बाकी अदर एप्लीकेशन के अंदर, तो टेंशन मत लेना। ये है normal CPU total one time का चेकिंग, जो कि आप देख सकते हो 3,93,000 मैक्स और मिनिमम यहाँ पर 3,65,094 का परसेंटेज है और काफ़ी स्टेबल और बैलेंस रिजल्ट है। वहीं पे अनटू स्कोर भी बाकी अदर रोम के कंपेरिजन में थोड़ा सा हाई है, 47 का टेम्परेचर गया, 7% बैटरी ड्रॉप, जो कि नॉर्मल में कहूँगा कि है इस डिवाइस के लिए पर्सनली। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो गीकबेंच काफ़ी अच्छा खासा हमें देखने को मिल जाता है। बैटरी ड्रॉप जो कि 23 के बाद मॉर्निंग में आता है 19, तो यहाँ पे आप देखोगे 4% का बैटरी ड्रॉप है नाइन आवर्स ट्वेंटी थ्री मिनट में, जो कि थोड़ा सा ज़्यादा है 2%। और बाकी अदर रोम के कंपेरिजन में यहाँ पे हल्का सा आपको ड्रेन ज़्यादा मिलने वाला है, क्योंकि ये चीज़ मैंने पर्सनली नोटिस की है, लेकिन इतना भी ज़्यादा नहीं है कि बहुत ज़्यादा बुरा हो जाएगा, नहीं उतना नहीं है, लेकिन हाँ हल्का फुल्का है। इसके बाद मैंने चार्जिंग पे डाला तो देखो 18 मिनट में यहाँ पे 54% चार्ज हो जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा खासा स्पीड है। और सेकंड जब मैं इसे चेक करता हूँ तो 4,11,000 मैक्स चला जाता है और मिनिमम यहाँ पे 3,77,000 94 का परसेंटेज है, यानी परफॉर्मेंस यहाँ पे बूस्ट हुआ है, इंप्रूव हुआ है, जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छी बात है। साथ साथ यहाँ पे अनटूटू स्कोर भी इंप्रूव हो जाता है और बैटरी ड्रॉप वगैरह नॉर्मल है। साथ ही साथ यहाँ पे आप देख पाओगे फोटो हिस्ट्री तो मैंने आपको शो कर ही दिया, सेटिंग ऑन करते हैं अनलॉक हो जाता है। बाकी कैमरा वगैरह मैंने चेक किया है, कैमरा हमारा प्रॉपर काम करता है, तो कैमरा से रिलेटेड आपको शिकायत नहीं आने वाली। तो अभी के टाइम पे भी इसे मैंने इसलिए रेट्रो पे डाला है क्योंकि सब कुछ यहाँ पे परफेक्ट काम करता है और स्पेशली स्मूथनेस आपका काफ़ी बेहतरीन रहने वाला है। कस्टमाइजेशन वगैरह परफॉर्मेंस वगैरह सब कुछ टॉप नॉच आपको देखने को मिलता है। तो अभी भी ये रोम रिकमेंडेड है मेरी तरफ से। और रही बात डालना कैसे है, तो ये एक हाइब्रिड रोम है, आप इसे पीसी पे बैट File रन करके इंस्टॉल करवा सकते हो। अगर आपको नहीं पता है कैसे इंस्टॉल करना है, मैंने अल्टीमेट रोम फ्लैशिंग गाइड का वीडियो दे रखा है, उसे देख लेना। उसके बाद आप इसे इजीली अपने फ़ोन के अंदर डाल पाओगे। ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, सिंपल सा तरीका है। और आप अगर स्टिल इसे यूज करो जब से लेकर अभी तक ना, तो कमेंट करना अपना ओपिनियन, ताकि बाकी अदर यूजर्स को भी पता चले। और अगर आप चाहते हो कि रेट्रो ये जो सीरीज है ये कंटिन्यू रहे इन फ्यूचर भी, तो भाई टाइम टू टाइम जब मैं आपसे पूछूं टेलीग्राम पे या यूट्यूब पे पोस्ट डाल के कि भाई रेट्रो के लिए रोम सजेस्ट करो, तो बता दिया करो, क्योंकि आप लोग बताओगे तभी वीडियो आएगा, नहीं तो नहीं आने वाला। क्योंकि ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करने वाला है कि आपने कौन सा रोम यूज़ किया जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया, फिर आप मुझे सजेस्ट करोगे, उसे मैं फिर आज के टाइम पे चेक करूंगा कि कैसा आज के टाइम पे वो काम कर रहा है, और सही रहा तो वीडियो दूंगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड रहने वाली सीरीज है, तो सपोर्ट दिखाना, लाइक कर देना और शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।